नमस्कार दोस्तों, हमारे देश के उत्तरी भारत में बसा एक छोटा और बहुत सुंदर राज्य है, जिसे आप उत्तराखंड के नाम से जानते हैं। उत्तराखंड में बहुत से पवित्र स्थान हैं जो आपको अपनी ओर आने के लिए आकर्षित करते हैं। उत्तराखंड में char dham की यात्रा बहुत पवित्र यात्रा है। char dham में से मैं आज आपको गंगोत्री धाम की यात्रा के बारे में विस्तार से बताऊंगा। दोस्तों, आप अगर ये वीडियो शुरू से आखिरी तक देखेंगे तो मैं आपको गंगोत्री धाम के रास्ते में आए हुए उन जगहों के बारे में बताऊंगा जो पूरे देश में अपनी खूबसूरती के लिए प्रसिद्ध हैं। दोस्तों, मेरा नाम मुकेश है। अगर आप मेरे इस चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल mukesh help को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, अब शुरू करते हैं गंगोत्री धाम की यात्रा। गंगोत्री धाम उत्तराखंड के uttarkashi ज़िले से अट्ठानवे किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मान्यताओं के अनुसार धरती पर मां गंगा जिस स्थान पर अवतरित हुई उसे गंगोत्री धाम के नाम से जाना जाता है। यह char dham yatra का दूसरा पवित्र पड़ाव है जो कि यमुनोत्री धाम के बाद आता है। गंगोत्री मंदिर हिंदुओं का एक पवित्र पवित्र तीर्थ स्थान है। गंगोत्री मंदिर भगीरथी नदी के तट पर स्थित है। गंगोत्री मंदिर का निर्माण गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा के द्वारा 18वीं सदी में किया गया था। उसके बाद मंदिर का पुनर्निर्माण जयपुर के राजा माधव सिंह द्वितीय ने 20वीं सदी में किया था। गंगोत्री मंदिर सफ़ेद ग्रेनाइट चमकदार 20 फीट ऊंचे पत्थरों से निर्मित है। यह दृश्य अत्यधिक आकर्षक है। अगर आप भारत में किसी भी स्थान में रहते हैं और आप char dham या गंगोत्री धाम जाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले हरिद्वार पहुंचना होगा। गंगोत्री धाम हरिद्वार से 288 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जो केवल सड़क मार्ग से जुड़ा हुआ है। गंगोत्री धाम जाने के लिए हरिद्वार से नियमित रूप से बस सुबह सुबह जाती हैं, जो लगभग आठ घंटे के बाद गंगोत्री धाम पहुंचती हैं। हरिद्वार में काफ़ी संख्या में टूरिस्ट एजेंसी हैं। यहाँ पर आपको आपकी ज़रूरत के अनुसार कार, जीप, टेंपो ट्रैवलर मिल जाते हैं, जो प्रतिदिन या किलोमीटर के हिसाब से पैसे लेते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास अनुभवी ड्राइवर है तो आप अपनी पर्सनल गाड़ी से भी जा सकते हैं। अगर आप सफ़र को और अधिक रोमांचक या खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो आप बाइक से भी जा सकते हैं। प्राकृतिक सुंदरता को अच्छे से देख पाएंगे। मई जून के महीने में गंगोत्री धाम जाने वालों की बहुत भीड़ होती है। हरिद्वार से 24 किलोमीटर चलने के बाद सबसे पहले ऋषिकेश आता है, जहां पर गंगा नदी पहाड़ों से उतरकर पहली बार मैदानी इलाके में आती है। यहाँ का दृश्य भी काफ़ी रोमांचक है। ऋषिकेश से पहाड़ी रास्ता शुरू हो जाता है। रास्ते का दृश्य काफ़ी खूबसूरत है, जो आपका मन मोह लेगा। रास्ते में कई बड़े बड़े कस्बे भी पड़ते हैं, जैसे नरेंद्र नगर, चंबा, टिहरी, धरासू बैंड, जहां पर आपकी ज़रूरत का सारा सामान मिल जाएगा और रात में रुकने के लिए अच्छे और सस्ते होटल भी मिल जाएंगे। ऋषिकेश से 18 किलोमीटर चलने के बाद नरेंद्र नगर आता है। नरेंद्र नगर से 45 किलोमीटर चलने के बाद चंबा आता है। चंबा से 31 किलोमीटर चलने के बाद टिहरी आता है। टिहरी से उनसठ किलोमीटर चलने के बाद धरासू बैंड आता है। धरासू बैंड में दो रास्ते हैं। बाईं ओर का रास्ता यमुनोत्री धाम की ओर चला जाता है और दाईं ओर का रास्ता गंगोत्री धाम की ओर जाता है। धरासू बैंड से 32 किलोमीटर की दूरी चलने के बाद uttarkashi आता है। uttarkashi uttarakhand का काफ़ी सुंदर ज़िला है। यहाँ आपको ज़रूरत का सारा सामान मिल जाएगा। अगर आप थक चुके हैं और रात होने वाली है तो आप यहाँ पर रात्रि विश्राम कर सकते हैं, क्योंकि uttarkashi से गंगोत्री का सफ़र छियानवे किलोमीटर है, जिसमें आपको तीन घंटे का समय लग सकता है। uttarkashi से 16 किलोमीटर चलने के बाद मनेरी आता है। मनेरी से उनचास किलोमीटर चलने के बाद गंगनाड़ी आता है। गंगनाड़ी में पाराशर ऋषि का आश्रम और मंदिर है। मंदिर के पास गर्म जल का कुंड है, जिसमें पहाड़ों से लगातार गर्म जल आता रहता है।
इस गर्म जल के कुंड में श्रद्धालु स्नान करने के बाद गंगोत्री धाम की ओर प्रस्थान करते हैं। गंगनाड़ी से 30 किलोमीटर की दूरी चलने के बाद हर्षिल आता है। हर्षिल पर्वतीय क्षेत्र का एक सुंदर कस्बा है, जो अपनी खूबसूरती के लिए विश्वविख्यात है। यहाँ पर नदी झरनों के सौंदर्य के साथ साथ इस घाटी के सघन देवदार के वन मनमोहक हैं। यहाँ पर जहाँ तक दृष्टि जाती है, वृक्ष ही वृक्ष दिखाई देते हैं। हर्षिल सेब के बागों के लिए प्रसिद्ध है। हर्षिल इतना सुंदर कस्बा है कि जहाँ पर लोगों के पैर यहाँ की सुंदरता देखकर अपने आप ही रुक जाते हैं। हर्षिल से पाँच किलोमीटर चलने के बाद मुखबा गांव आता है, जहां पर गंगोत्री धाम के कपाट बंद हो जाने के बाद मां गंगोत्री की शीतकालीन पूजा अर्चना होती है। मुखबा गांव से 19 किलोमीटर चलने के बाद गंगोत्री धाम आता है। गंगोत्री धाम चारों ओर बर्फ से घिरा हुआ है। गंगोत्री धाम समुद्र तल से तीन हज़ार बयालीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ठंड होती है। दिन में धूप निकलने पर श्रद्धालुओं को काफ़ी राहत होती है। गंगोत्री धाम में आपको रुकने के लिए काफ़ी होटल और लॉज उपलब्ध हैं, जिनका किराया मई जून के महीने में पंद्रह सौ रुपये से ढाई हज़ार रुपये होता है। गंगोत्री मंदिर बस स्टैंड से 500 मीटर की दूरी पर है, जो कि भगीरथी नदी के किनारे है। गंगोत्री धाम की ओर से श्रद्धालुओं को स्नान करने के लिए स्नाना घाट बनाए गए हैं। श्रद्धालु भगीरथी नदी के बर्फीले जल में स्नान करने के बाद माँ गंगोत्री की पूजा अर्चना करते हैं। गंगोत्री धाम के मंदिर के पास भगीरथी शिला स्थित है। इस शिला में बैठकर भगीरथ ने अपने पूर्वजों का उद्धार करने के लिए माँ गंगा को धरती में लाने के लिए तप किया था। गंगोत्री धाम में दो बार आरती होती है, सुबह और शाम को। गंगोत्री धाम से 18 किलोमीटर की दूरी पर गौमुख स्थित है। यहाँ से गंगा नदी का उद्गम हुआ है। गंगा नदी मंदिर के पास से निकलती है। यहाँ पर गंगा नदी का बहाव बहुत तेज़ होता है। अगर आप गौमुख जाना चाहते हैं तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि गौमुख की यात्रा बहुत कठिन यात्रा है, लेकिन मेरा विश्वास है आप अगर थोड़े से साहस से यात्रा करेंगे तो अवश्य पूरी कर पाएंगे।
इसके लिए स्वस्थ शरीर का होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, मैंने आपको गंगोत्री धाम से जुड़ी हुई लगभग सारी जानकारी दे दी है और मेरा विश्वास है कि गंगोत्री धाम जाने में मेरी ये वीडियो आपकी काफ़ी मदद करेगी। दोस्तों, अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि मेरी ये वीडियो हर उस इंसान के पास पहुँचे जो गंगोत्री धाम आना चाहते हैं। अगर आप मेरे इस चैनल में नए आए हैं तो इस चैनल mukesh help को सब्सक्राइब करना न भूलें।